Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhat Khabar dot com. Corona virus के खिलाफ जंग जारी है। लोग अपने अपने घरों में रहकर और डॉक्टर्स सहित पुलिसकर्मी बाहर रहकर इस जंग में अपना योगदान दे रहे हैं। अब डाक विभाग भी इसमें अपना योगदान देने आ गया है। डाक विभाग कोरोना के खिलाफ जंग में क्या भागीदारी निभा रहा है, इसी सवाल का जवाब आपको इस वीडियो स्टोरी में मिलेगा। दरअसल लॉकडाउन की वजह से लोगों का अपने घरों से निकलना मना है, लेकिन ज़रूरतें कहाँ रुकती हैं। लोगों को खाना चाहिए, पानी चाहिए, घरों में लोग बीमार हैं, खासकर बुजुर्ग, उन्हें दवाइयाँ चाहिए, तो बस डाक विभाग यहीं अपना योगदान दे रहा है। डाक विभाग की मुख्य भूमिका लोगों तक दवाइयाँ पहुँचाने की है। साथ ही वित्तीय लेन देन सहित अन्य जरूरी चीज़ों की आपूर्ति का जिम्मा भी डाक विभाग ने लिया है। देश के अलग अलग हिस्सों में लोगों को दवाओं की आपूर्ति के लिए डाक विभाग ने नेट के जरिए दवाओं सहित अन्य ज़रूरत की चीज़ों की बुकिंग शुरू की है। इसके लिए देश के सत्रह शहरों में विशेष कार्यालय भी खोला गया है। इसके अलावा देश के कई शहरों में मोबाइल वैन का परिचालन शुरू किया गया है, जिससे बुजुर्ग व्यक्ति घर बैठे डाक विभाग में अपने बचत खातों से लेन देन कर सकें। डाक अधीक्षक ने बताया कि लॉकडाउन होने के बाद सरकार द्वारा डाक सेवाओं को अनिवार्य सेवा में शामिल किया गया है। डाकघर में काउंटर पर ग्राहकों को जमा रुपए का भुगतान किया जा रहा है। इसके साथ ही इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक के माध्यम से ग्राहकों को उनके घर पर जाकर रुपया भुगतान करने की व्यवस्था की गई है। इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक से जुड़े ग्राहक घर बैठे रुपए की निकासी कर सकते हैं। इसके लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है। ग्राहक घर बैठे ही सेवा का लाभ उठा सकते हैं। डाक विभाग शहर से लेकर गांव तक चावल और आटा से लेकर तमाम जरूरी चीज़ों की आपूर्ति करने को तैयार है। डाक विभाग के सचिव ने सभी विभागों के सचिव को पत्र लिखकर सेवा करने की इच्छा जताई है। डाक विभाग के सचिव प्रदीप कुमार बिसोई ने Bihar सहित देश के सभी विभाग के सचिव को पत्र लिखा है कि डाक विभाग का काफ़ी बड़ा नेटवर्क है, तो डाक विभाग की ये पहल काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि आप भी किसी तरह की दिक्कत महसूस कर रहे हैं तो डाक विभाग से संपर्क कर सकते हैं। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए Prabhat Khabar डॉट कॉम के साथ। धन्यवाद।
Prabhat Khabar डॉट कॉम विश्वास वही, रफ्तार नहीं।